Hello everyone, welcome back. आज हम बात करना रहे हैं Blender-Spinth method के बारे में यह part है Heat Equation, Heat Equation के दो part है Blender-Spinth method और Crank Nicholas method, आप दोनों methods से इसको solve कर सकते हैं आज बात करेंगे Blender-Spinth method के बारे में यह लिए समस्ते है Blender-Spinth method होता क्या है इसको कैसे solve करते हैं ब्लेंडरिस्पित में हमको एक इक्वेशन दे रखी होती है इक्वेशन किस फॉर्म में रखी है इस फॉर्म में दे रखी होती है यहां निकाल लेते हैं ठीक एक condition दे रखी होती है ठीक condition क्या है u x,t यानि कि x और t की value दे रखी है तो x fix होगा यह x fix नहीं होगा यह t fix नहीं होगा ठीक हमको quotient में given होगा अगर quotient में है तो हम लोग वहां से लेकर यहां से निकलाएगा वाल्य पुट करेंगे हमको के कर निकलाएगा के की value निकलाएगी ठीक अब उसके बाद क्या होगा हम के की wealue उसके help से टेबल बनाने के बाद हम लोग इस एला पार्ट हम लोग फिल कर लेंगे एस टेबल को फिल करने लिए जो होगी यह हमाई क्या है क्या है हम लोग क्या करेंगे एक साइड का एक डेटा लेंगे और दोनों को एड करदेंगे डिवाइड करदेंगे टू से इस फॉर्मले से यानि कि a इस तरह करेंगे इस में इस तरह करेंगे इस में इस इस में इस की वैलू आपको निकालनी होगी और यह लगा सकते हैं इस टेबल को इसको समझते हैं कि सॉल्फ दिस एक्वेशन दे रखी यानि कि एक्वेशन की हेल्फ से अगर हम लोग कंपेर करें ब्लेंडर रिसमेंट के फॉमले को तो यह हमारा ए हो जाता है ठीक पाई ब्लेंडर रिसमेंट मैंठाड यू जीरो कॉमा टी इक्वल टी जीरो एंड यू और हमारी क्वेशन में बाउंटरी कंडिशन दे रखी है यहां पर कोशन में अगर इस जो इक्वेशन को अम लोग कंपेर करें कि से तो देखिए क्या कह रहा है ठीक ब्लेंडर इसमिंट का होता है कि अब यहां से देखिए एक वैल्यू कितनी है एक वैल्यू यहां पर देखिए उपर कोशन में तू आ गई है ठीक एच की वैल्यू हमको गीवन है वन और टी कहां तक चलेगा टी जाएगा फाइब तक अब आगे मुप करते हैं आप इस चीज को देखते हैं यू जीरो कॉम करेगा और टी जो इंटर्वल है ठीक इंटर्वल है वो किसको रिप्रेजन करेगा के को रिप्रेजन करेगा ठीक अब यहां से एक चीछ तो में आए कि यह हमारा क्या है एक्स है यह हमारा टी है यानि कि एक्स हमारा फिक्स है सबसे पहले एक्स क्या है जीरो फिक्स कर दिय अब T जो value होगी वो up to कहां तक जाएगी 5 तक move होगी ठीक यह समझ में आ गया दूसरी देखते हैं U,4,T यहां पर भी देखिए U,4,T क्या है 0 यानि कि X को क्या कर दिया fix कर दिया है और T को move कर रहे है ठीक यानि कि T के data को बढ़ा रहे हैं यानि कि हमको यह दे रखिए यहां पर एक चीज और देखिए X को increment कर रहे हैं और T को क्या किये है fix कर दिये है इसकी help से data को हम लोग solve करेंगे सबसे पहले blender i spin को पता है आपको K की value निकालनी होती है K की value कैसे निकालेंगे देखिए K की value निकालने के लिए K का formula होता है अब देखिए हम लोग कहां से value शाट करेंगे सबसे पहले condition में देखिए X की value क्या 0 से fix है ठीक यानि कि 0 से शाट होगी और कहां तक गई गई है कि यू की value देखिए 4 तक यानि कि 4 को fix किया जाए दूसरी condition कोशन दी गई थी वह क्या है 4 तक यानि 0 से लेकर 4 तक 4 तक fix हो गई अब H देखिए क्या है 1 है कोशन में आपने देखा वह पर टॉप में क्या कह रहा था कि जो एक्स इंटर्वल होगा वह किसको रिप्रसंट करेगा H को यानि कि H हमारा क्या है 1 है तो यानि कि यह जो कॉलम होगा यह एक्स को यानि कि यह एक्स होगा यानि कि जो इंटर्वल होगा वह वह वन होगा तो यहां पर 0 से लेकर 1 तक जाएगा 1 से लेकर 2 तक जाएगा 2 से लेकर 3 तक जाएगा ठीक यह बन 1 इंटरवल मूव होगा ठीक पार को मैंने chat адम में क्या था कि k जा कि και'm involvement कि क्या है कि कि क्या है वन है तो वन इंटरवल करेगा कहां तक जाएगा अइस टाट कहां से होगा क्या कि शिर्वosure many टे चीज बाहर की जा रही थी boundary condition में तो यहां पर T की value क्या थी जीरो दी आई है यानि कि यो T start होगा वो move होगा वो जीरो से start होगा और कोशन में अलड़ी दे रखे T की value कहां तरह मूव करेगी वो तो यह हमारा 5 तक मूव कर रहा और कितने इंटर्वल मूव कर रहा है कि क्या है वन है तो वन बन मूब करेगा तो जीरो से 1, जीरो से 2, 2 से 3, 3 से 4 इस तरह मूब करेगी नव हम लोग एक के करके सॉल्व करते हैं सबसे पहले यह condition लेते हैं यह जीरो कमा टी इकवल टू जीरो यानि कि एक हमारा फिक्स है जीरो टी हमारा इंक्रिमंट होगा टी कहां तक इंक्रिमंट होगा 5 तक तो इसको सॉल्व करते हैं यू 0,0 हो जाएगा यू 0,1 हो जाएगा यू 0,2 हो जाएगा यू 0,3 हो जाएगा यू 0,4 हो जाएगा यू 0,5 हो जाएगा ठीक अब इन सब की value question में already given है 0 ठीक तो ये overall क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा 0 हो जाएगा अब इसी के health से हमनों table fill कर देंगे 0,0,0,0,0,0 अब उठाते हैं दूसरी yearly condition यह क्या है 0,4,4,t equal to 0 यानि कि x की value क्या है fix से t की increment हो रही है यानि कि 4,0 4,1 4,2 4,3 4,4 4,5 यह देखिए आप इसकी value क्या रखिए question में given है 0 overall हो जाएगी 0 आप इसको table में fill कर देंगे table में कैसा fill करेंगे वो देखते हैं x की value क्या है 4 fix है यानि कि इस पार्ट में 4 वो बाकि team increment हो रहा 0,1,2,3,4 जा रहा है यानि कि यह जो column है ठीक यह हमारे क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी ठीक इसकी असल में आ गया ठीक अब हम लोग लेते हैं boundary condition की help boundary condition क्या है पर हम लोग boundary condition देखें u x,0 equal to x 4 minus x ठीक x हमारा क्या है increase हो रहा है ठीक x हमारा increase हो रहा है और t क्या है हमारा fix है t 0 fix कर दिये है यानि कि जो अब जो value बनेगी condition बनेगी वो क्या होगी 0 से जाब है 0,0 ठीक 0,0 हो जाएगी 0,0 1,0 2,0 3,0 और यह 4,0 हो जाएगी ठीक यहाँ पर लिए देते है 4,0 ठीक ठीक 4,0 ठीक now condition क्या है x 4-x यानि कि x की value अभी अभी यहाँ पर सबसे पहले क्या जीरो थी तो 0 4-0 तो overall 0 आ जाएगी अब x की value 1 है तो 1 4-1 तो हमारी क्या आ जाएगी 3 हो जाएगा 3 बनेज़ 3 3 आ जाएगी अब यहाँ पर x की value 2 है 2 4-2 तो हमारी क्या जाएगी 4 आ जाएगी अब यहाँ पर 3 है x की value तो 4-3 तो हमारी क्या जाएगी 3 आ जाएगी अब यहाँ पर क्या है x की 4 है 4-4 तो हमारी क्या जाएगी यह 0 आ जाएगी ठीक नव हमारी data मिल गया अब data क्या है यहाँ पर इस data को हम लोग क्या करेंगे table में fill करेंगे अब table में कैसा fill करेंगे वो देखते है x 0 था और t 0 है x x हमारा 0 है यह अगर हम लोग इसको नीचे करें थोड़ा ठीक है x हमारा 0 है x 0 है और t 0 है यानि कि यह पार्ट तो यह हमारा already 0 आ गया fill कर दिया हम लोग यहाँ पर already 0 है अब x हमारा 1 है और t 0 है यानि कि t 0 है x हमारा 1 है तो इसकी value कितनी होगे 3 होगे x हमारा 2 है or t 0 है x हमारा 0 है x हमारा 4 है और t 0 है यानि कि यह condition x4 है यह होगे 0 हमारी उपार यह डोग टेटा को हम लोग ने क्या कर दिया fill कर दिया अब हम लोग short trick के अपनाएंगे, short trick क्या है, अगर हम लोग उपड जाए, short trick मैंने आपको बताई थी मैंने, कि बागी table की value कैसे fill करेंगे, इस stock trick से, एक A उठाएंगे, एक B उठाएंगे, दोनों को add करके divide करेंगे, तो हमारी C की value निकल आएगे, इस trick को हम लोग यहाँ पर implement करेंगे, blender aspect में, ठीक, आप देखिए, अब इसी trick को हम लोग table में implement करेंगे, तो हमारी जो data होगा वो निकल के चला जाएगा, ठीक, ना, यह उठाएंगे, ठीक, और यह उठाएंगे, और इसकी table निकल आएगा, यह A हो जाएगा, यह B हो जाएगा, अगर इसको में थोड़ा column change करतें, ठीक, यह हमारा A हो जाएगा, यह B हो जाएगा, दोनों को add करेंगे, divide करेंगे 2 से, तो हमारा क्या जाएगी value 2 आजाएगे, ठीक, इसको उठाएंगे, 3 plus 3, 6, 6 divided by 2, हमारी क्या जाएगे, 3 आजाएगी, अब इसको उठाएंगे, 4 plus 0, 4 divided by 2, तो हमारा 2 आजाएगा, ठीक, now same process यहाँ करेंगे, 0 plus 2, यानि कि 3, तो हमारी यह क्या जाएगे, 1.5 आजाएगी, तो हमारी यह क्या जाएगे, 1.5 2 आजाएगा, 3 plus 0, यानि हमारी क्या जाएगा, 1.5 आजाएगे, ठीक, now same, next, इस value को, इस value को, हम लोग add करेंगे, तो हमारा क्या करेंगे, यह हमारा बना जाएगा, ठीक, अब इसको, इसको add करेंगे, तो हमारा 1.5 आजाएगा, इसको, इसको add करेंगे, तो हमारा बना सब्सक्राइए लगाना इसकोसे इसे तरह concept लगाना है इसको इसे तरह सब्सक्राइब हैं ठीक यही हमारा क्या हो जाएगा एंसर हो जाएगा है आपको सर्फ याद रखना फिर यह फिल करना होगा यह पार्ट फिल करने के बाद आप इपनाएंगे क्या है कि A इधर से B इधर से दोनों को लेंगे एड करेंगे C निकालने के लिए A plus B divided by 2 हमारा क्या जाएगा C निकालाएगा यही हमारा एंसर है इसी को बोलते हैं ब्लंडर इसमें मैंट मैंट तो